कितनी शरम की बात है कि एक ऐसा खिलाडी जिसने दो बार T20 World Cup में Player of the Tournament का खिताब जीता जिस खिलाडी ने T20 International में दुनिया में सबसे जादा रन बनाए उसका T20 कैलिबर अगले IPR मेंट साइड होने वाला है 2023 क्रिकेट World Cup के घाव अभी तक सूख है ना थे कि शुरू हो गया इंडिया वर्सित आस्ट्रेलिया की T20 सीरीज सूरिय कुमार यादव का पहला सीरीज अस कैप्टन और मैच देखके लगा कि टीम तो बिना कैप्टन के खेल रही है ना कोई bowling strategy दिखाई दी और ना कोई fielding में दम मैच देखकर ऐसा लगा की सारे bowlers अपने अपनी selection के लिए खेल रहे हैं लेकिन ऐसी performance रहेगी तो ना इनका selection होगा और ना हमारे पास रहेगा कोई hope वीडियो शुरू होने से पैदे पिछले दो वीडियो को इतना प्यार देने के लिए thank you अगर आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया तब please कर दीजे target है 200 subs by the end of December now back to the video 2022 के T20 World Cup में England से semi-final हारने के बाद Indian T20 टीम में Rohit Sharma, Virat Kohli, KL Rahul जैसे players गायब हो गए और कप्तान बना दिया गया Barbados के Hardik Pandya को World Cup में अपने tango से ball रोकने की कोशिश करके जब Hardik Pandya ने 6 महीने की छुट्टी बुक कर ली तब हमारे BCCI को याद आया कि ये तो हर दूसरे साल injured रहता है तब जाकर BCCI का statement आया कि तुम दोनों को T20 World Cup खिलने का मन है तो आजाओ लेकिन as per sources, Virat South Africa Tour में वाइड बॉल के सारे मैचेस छोड़ने वाले हैं और सीधा Test Series में खिलने वाले हैं मगर Virat Kohli ने तो 2022 T20 World Cup में अपना 2.2 वर्जन दिखाया था और वही वर्जन फिर 2023 के IPL में back-to-back centuries मारकर भी दिखाया Virat Kohli ने 2022 T20 World Cup में 6 मैचेस खेले और उसमें 136 के strike rate से 296 run बनाए 296 run और average था 98.7 T20 में Donald Bradman की average लेकर Virat बने उस tournament के सबसे ज़्यादा run बनाने वाले बल्लेवास और ऐसा मानना बहुत मुश्किल है कि इस tournament के बाद इस खिलाडी ने दोबारा ये format नहीं खिला Virat का अगला T20 tournament था IPL जहां उन्होंने इसी form को continue किया 14 match में 649 run, 140 का strike rate और 53.25 average के साथ 2023 IPL में Virat थे चौथे सबसे ज़्यादा run बनाने वाले बल्लेवास और शुबमन गिल के बाद सबसे ज़्यादा run बनाने वाले भारतिय बल्लेवास रोहिट शिर्मा पर बात करने से पहले आईए देखते हैं विराट कोली के आज तक की T20 World Cup के performances 2022 T20 World Cup में 6 matches, 296 run, 98.7 का average, 136 की strike rate 2021 T20 World Cup, 3 matches, 68 run, 34 का average, 100 का strike rate 2016 T20 World Cup, 5 matches, 273 run, 137 का average, 147 का strike rate 2014 T20 World Cup, 6 matches, 319 run, 106 का average, 139 की strike rate 2012 T20 World Cup, 5 matches, 185 run, 46 का average और 123 की strike rate मतलब 2021 के World Cup के अलावा विराट कोली ने हर T20 World Cup में अच्छा पदरशन किया है तो ट्रोफी ना गीचने का ब्लेम सिरफ विराट कोली पर डालना तो सही नहीं है विराट ने 2022 से अपना game जितना improve किया है, अच्छा ही खराब होते गए हैं रोहिट शर्मा, 2022 T20 World Cup में रोहिट का performance काफी खराब रहा च्छे मैचों में रोहिट ने बनाए केवल 116 रन, 19 की आवरेज और 106 की स्ट्राइक रेट के साथ कीप इन माइड कि उनका स्ट्राइक रेट ODI World Cup में इससे कहीं गुना बहतर था 2023 IPL में भी काफी निराशा जनक performance रहा रोहिट का 16 मैचों में बनाए केवल 332 रन, 133 का स्ट्राइक रेट और सिरफ 21 की आवरेज के साथ 2022 World Cup से पहले हुए इंडिया वर्सेस साथ अफरीका T20 सिरीज में रोहिट शर्मा दो बार हुए ड़क आउट 2021 T20 World Cup में रोहिट के ओवरॉल नमबर्स बहुत अच्छे हैं 35 की आवरेज और 151 के स्ट्राइक रेट के साथ 5 मैचों में 174 रन मगर मैच बाई मैच देखें तो कहानी कुछ और ही है अफगानिस्तान के अगेंस 47 बॉल्स में 17 रन स्कॉटलेंड के अगेंस 16 बॉल्स में 30 रन नमबिया के अगेंस 47 बॉल्स में 56 रन और दूसरी तरफ न्यूजिलेंड के अगेंस 14 बॉल्स में 14 रन और पाकिस्तान के अगेंस गोल्डन डक सोर्सेस के अनुसार BCCI चाहता है कि रोहिट एक और T20 World Cup खेले रोहिट ने भले ही पिछले दो साल T20 में कुछ नहीं किया लेकिन उन्होंने अपने ODI World Cup के परफॉर्मेंस से अपने पुराने सारे पाप धो दिये हैं ऐसे में अगर रोहिट बाइलाटरल्स में अच्छा करें तब शायद उन्हें हम अगले World Cup खेलते देख सकें स्पेशली क्योंकि अगला World Cup वेस्ट इंडीज में खेला जाएगा जहांकि कंडिशन भी बहुत ट्रिकी है और हमारे प्लेर्स को वहां खेलने का जादा एक्स्पीरियंस भी नहीं है शुबमन गिल ने अपने पिछले विस्टेंडीस दोरे में काफी निराश किया था उनके T20 में स्कोर्स थे 9 गिंदो पे 3 रन, 9 गिंदो पे 7 रन, 11 गिंदो पे 6 रन, 47 गिंदो में 77 और 9 गिंदो में 9 रन ऐसे में हमें रोहित और कोहली की बहुत जरूरत पढ़ने वाली है हर्दिक पांडिया अब सीधा IPL में खेलते हुए नजर आएंगे तो क्या ऐसे में हम हर्दिक पांडिया से कैप्टेंसी एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो भी अगर वो इस साल मुंबई इंडियन्स तक की कैप्टेंसी ना करें कहीं बीच वर्ल्ड कप में वो इंजर्ड हो गए तो हमारा पूरा कैम्पेन खताम हो सकता है तो ऐसे में रोहित और कोहली में से एक एक्सपेरियंस प्लेयर का टीम में होना बहुत ज़रूरी है इस वीडियो के लिए इतना ही अगर आपको अपने IPL टीम पर रिटेंशन और आक्शन स्टाटेजी वीडियो चाहिए तब कॉमेंट में अपनी फेवरिट टीम का नाम लिखें वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को करें लाइक और चैनल को करें सब्सक्राइब लेट्स मीट इन दे नेक्स वीडियो